So hello everyone, welcome to the class. We are starting today percentage sheet number 3. So इसका साफ-साफ मतलब है कि sheet number 1 and sheet number 2 हम लोग कर चुके हैं सक्सेसफुली। एंड इसका एक मतलब और भी है कि मैं कहीं ना कहीं आपके अंडरस्टैंडिंग लेवल को ऊपर ले जा रहा हूं, लाइक दिस, ठीक है। सो आई थिंक तुम लोगों ने प्रैक्टिस करी होगी। प्रैक्टिस अगर छूट गई तो मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा। प्रैक्टिस मेंटेन रखना, बहुत अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करते रहना, डेली करना, चाहे 3 क्वेश्चन लगाओ पर डेली लगाओ। जिस दिन पढ़ने का मन नहीं है कोई बात नहीं, आधा घंटा पढ़ लो, जबरदस्ती बैठ करके पढ़ लो, समझ आई बात। आप बहुत बीमार हो, आपका बिल्कुल कुछ उठने का मन नहीं है, 1% हिम्मत नहीं है कि आप कुछ कर लो, फिर भी जैसे तैसे करके दवाई तो खाते ही हो ना भाई। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ये जरूरी है। तो वैसे ही ये जो काम कर रहे हो ये भी बहुत अल्ट्रा जरूरी है। तो लास्ट टाइम पे जो जो क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए थे वो तो ठीक है, जहां से छोड़े थे वहीं से हम लोग शुरू करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोगों ने ये वाला किया था, if each edge of a cube is increased by 10% then percentage increase in surface area will be what? तो ये वाला क्वेश्चन करो जरा, ट्राई करो, ठीक है। क्या आंसर निकालोगे इसका ये बताओ सबसे पहले, और बहुत सारी चीजें इसमें आंसर के रूप में आ भी सकती हैं। देखो अगर मैं आप लोगों से कहूं यहां पर, एक सेकंड रुकना बस, हाँ देखो भाई, अगर मैं यहां पर कहूं आपसे, दिव्यांश ने आंसर दिया 21%, अगर मैं आपसे एक बात यहां पे कहूं, बहुत ध्यान से सुनना, देखो इधर कह रहा है if edge of a cube is increase by 10%, ठीक है, यानी कोई क्यूब है और उस क्यूब का जो एज है वो इंक्रीज हो रहा है कितने परसेंट से, वो इंक्रीज हो रहा है 10% से। तो एज को हम ए मान लेते हैं और वो इंक्रीज हो रहा है किससे, 10% से, ठीक है। और उसके बाद हमसे पूछा जा रहा है कि उसके सरफेस एरिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। तो सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, A into A that is A square, ठीक है। तो अब मेरी एक बात ध्यान से सुनना कि एक साइड को इंक्रीज करा गया है, ठीक है, एक साइड को इंक्रीज करा है। दिव्यांश मेथड तुमने कौन सा लगाया बताना चाहोगे, कौन सा मेथड लगाया? क्या तुमने इसमें रेशियो मेथड लगाया है या फिर तुमने इसमें सक्सेसिव लगाया? क्योंकि यही दोनों मेथड आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये भी बताओ कौन सा मेथड लगाया है। तो यहां पर क्या कह रहा है कि अगर हमने टेन परसेंट बढ़ाया है तो टेन परसेंट भैया इसको ही बढ़ाया है और टेन परसेंट इसको भी बढ़ाया है। तो जब इन दोनों को भाई इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो जो सरफेस एरिया है वो कितने हिसाब से बढ़ेगा। अब आप कहोगे टेन इंटू टेन करेंगे तो हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा, तो हंड्रेड परसेंट तो ऑप्शन में ही नहीं है, इसका मतलब इस तरीके से नहीं बढ़ता है। तो दिव्यांश कह रहे हैं उन्होंने सक्सेसिव लगाया। चलो जरा देखते हैं कि सक्सेसिव के अलावा और इसमें क्या क्या लगता है। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर एक टर्म की बात करेंगे जो कि होता है सक्सेसिव, ठीक है। तो किसकी बात करेंगे? सक्सेसिव की। हेडिंग डालो successive, successive method, successive method. Successive method क्या होता है? जैसे मान लो मैंने आपसे कहा कि मैंने लेंथ को टेन परसेंट बढ़ाया, two A plus A square by hundred, ये तब करेंगे जब दोनों की परसेंटेज सेम होगी दिव्यांश, ठीक है। चलो मान लो हमने लेंथ को बढ़ाया, हमने ब्रेथ को बढ़ाया, लेंथ को बढ़ाया टेन परसेंट, ब्रेथ को बढ़ाया ट्वेंटी परसेंट, तो आप बताओ कि ओवरऑल एरिया पर या ओवरऑल एरिया ही लेंगे, पेरीमीटर तो फिर सिंगल हो जाएगा, ओवरऑल एरिया पर क्या अंतर पड़ेगा? या मैंने आपसे कहा कि मान लो मोहन शुगर खरीदने जाता है किसी शॉप पर और शुगर का जो प्राइस है वो टेन परसेंट बढ़ गया, जिसकी वजह से उसका एक्सपेंडिचर फाइव परसेंट बढ़ गया या उसका कंजम्पशन जो है वो टेन परसेंट कम हो गया, तो बताओ एक्सपेंडिचर पे कितना असर आएगा? तो जहां पर दो क्वांटिटीज के का प्रोडक्ट थर्ड क्वांटिटी बन रहा हो, क्या बोला मैंने? जहां पर दो क्वांटिटी के प्रोडक्ट, जहां पर दो क्वांटिटी का प्रोडक्ट थर्ड क्वांटिटी बन रहा हो और इन दोनों में अगर आप कोई चेंज करेंगे तो जाहिर सी बात है इसमें भी चेंज होगा। तो इन दोनों का जो चेंज का जो सक्सेसिव है वो इसमें चेंज होगा, इन दोनों के चेंज का जो सक्सेसिव है वो इसमें चेंज होगा। समझ आई बात? तो अब जरा समझते हैं ये होता क्या और ये काम कैसे करता है। तो सबसे पहले देखो, जैसे मान लो मैंने आपसे कहा कि मैंने लेंथ को ट्वेंटी परसेंट बढ़ाया है और मैंने ब्रेथ को टेन परसेंट बढ़ाया है, तो बताओ ओवरऑल एरिया पे क्या चेंज आएगा? तो आप कहोगे ठीक है मैं सक्सेसिव निकालना है, तो इसको हमने ए मान लिया, इसको हमने बी मान लिया। फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है A plus B plus A B upon, क्या होता है? A plus B plus A B upon hundred. तो जरा देखते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा twenty plus ten plus twenty into ten upon hundred. Zero से ये गया, जीरो से ये गया, ये कितना हो जाएगा थर्टी प्लस टू वन जा टू, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा थर्टी टू परसेंट।
ठीक है, एक तो ये हो गया तरीका। इसी तरीके से मैंने आपसे कहा कि मान लो एक वैल्यू पांच परसेंट बढ़ रही, एक वैल्यू सात परसेंट बढ़ रही, बताओ ओवरऑल कितना परसेंट चेंज आएगा? तो आप कहोगे बहुत आसान है, क्या करेंगे हम भाई, five plus seven plus five into seven upon hundred, यानी पांच सात बारह प्लस सात इंटू पांच पैंतीस अपॉन, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बारह पॉइंट तीन पांच परसेंट। समझ में आई ये बात? क्या ये चीज समझ में आई? ठीक है, लेकिन अगर हमें इसको डायरेक्टली करना है तो हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए भी एक ट्रिक है। देखो भाई, जैसे मान लो हमें टू परसेंट बढ़ाना है और फाइव परसेंट का सक्सेसिव निकालना है, तो हम क्या करेंगे, हम यहां पर एक स्पेस लेंगे, यहां पे पॉइंट लेंगे और यहां पर एक स्पेस लेंगे। बहुत ध्यान से सुनना, एक ब्लैंक स्पेस लिया, फिर पॉइंट लिया, फिर एक और ब्लैंक स्पेस लिया। अब हम यहां पर देखेंगे, सबसे पहले यहां पर क्या करेंगे, तो हम यहां पर इन दोनों का सम करेंगे, यानी यहां पर हम करेंगे ए प्लस बी और यहां पर हम करेंगे ए मल्टीप्लाई बाई बी। और याद रखना यहां केवल दो डिजिट ही लेंगे, बाकी जो होगा वो उधर कैरी कर देंगे। यहां केवल दो डिजिट लेंगे और बाकी जो होगा वो उस तरफ कैरी कर देंगे। तो अब जैसे अगर हम यहां पर देखें तो ये कितना हो जाएगा, टू प्लस फाइव ये हो जाएगा सेवन, और ये कितना हो जाएगा टू इंटू फाइव, तो ये हो जाएगा पॉइंट टेन, तो ये हो जाएगा सेवन पॉइंट टेन, ये हो जाएगा सेवन पॉइंट टेन परसेंट। अभी हम लोगों ने देखो यहाँ पे क्या लिया था, फाइव परसेंट और सेवन परसेंट लिया था, तो जरा इसको भी यहां पर लेंगे फाइव परसेंट और सेवन परसेंट। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, सात पांच बारह पॉइंट सात इंटू पांच पैंतीस, तो बारह पॉइंट पैंतीस। देखो कितना आ रहा है, बारह पॉइंट पैंतीस परसेंट आ रहा है। सिमिलरली इसका निकालो, बीस और दस का लेते हैं, बीस परसेंट और दस परसेंट का लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, बीस प्लस दस तीस पॉइंट बीस इंटू दस दो सौ। लेकिन मैंने कहा था सिर्फ दो पॉइंट तक का लेते हैं, इसको इधर कैरी में ले आएंगे तो ये कितना हो जाएगा thirty two point zero zero percent. तो यहां पर देखो कितना आ रहा है, thirty two percent, thirty two का हो चाहे thirty two point zero zero का हो। क्या ये चीज समझ में आई? दिव्यांश, आशीष, तनय, क्लियर हुआ ये? बताओ भाई। तृप्ति, सॉरी तनय नहीं तृप्ति। <clears throat> ये चीज पहले देखो जरा एक बार, ठीक है। अब हम आगे की बात करते हैं। यहाँ पर मान लो मैंने आपसे कहा कि बारह परसेंट और दस परसेंट का सक्सेसिव निकालो, कितना आएगा?
या मैंने आपसे कहा कि तेरह परसेंट और बीस परसेंट का सक्सेसिव निकालो तो कितना आएगा, पाँच परसेंट और नौ परसेंट का सक्सेसिव निकालो तो कितना आएगा। तो आप कहोगे बहुत आसान है, बारह प्लस दस बाईस पॉइंट बारह इंटू दस एक सौ बीस परसेंट, पर ये वन इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा तेईस पॉइंट बीस परसेंट। समझ में आ रहा है? फिर यहाँ पर देखो तेरह प्लस बीस ये कितना हो जाएगा, तेरह और बीस तो यहाँ पे हो जाएगा तेईस परसेंट पॉइंट तेरह इंटू बीस करो तो कितना हो जाएगा दो सौ साठ, तो ये दो इधर रखो इसको इधर ले आओ तो ये हो जाएगा पच्चीस पॉइंट साठ परसेंट। यहां पर देखो पांच और नौ, नौ पांच चौदह पॉइंट नौ इंटू पांच पैंतालीस परसेंट, बस हो गया। ठीक है, चलो ये तो था हमारा सक्सेसिव मेथड। अब इस सक्सेसिव मेथड को हम यहां लगाते हैं, जो हमारा क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में लगा। तो भाई देखो टेन परसेंट, टेन परसेंट, दस परसेंट और दस परसेंट का सक्सेसिव निकालो तो कितना आएगा, तो टेन प्लस टेन यानी ट्वेंटी पॉइंट टेन इंटू टेन तो हंड्रेड, तो वन इधर आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा twenty one percent, twenty one percent. ठीक है दिव्यांश, क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? आगे अगर हम बढ़े यहां पर तो अब हम क्या देखेंगे, अगर मान करके चलो कि जैसे इसी में मान लो एक क्वेश्चन अभी यहां पर आ जाए इस तरीके से कि मान लो मैं ही एक क्वेश्चन यहां पर बना देता हूं, मान लो एक क्वेश्चन यहां पे मैं ही बना देता हूं कि जिसमें यहां पे टेन परसेंट की बजाय आपको दे दिया जाए fourteen two by seven percent. आप क्या करोगे, क्या सक्सेसिव लगा पाओगे? बताओ भाई। If a edge of a cube is increased by fourteen two by seven percent, then what percentage increase in its surface area? अब सरफेस एरिया में क्या इंक्रीमेंट आएगा, क्या ये आप बता पाएंगे? आप कहोगे सर हम नहीं बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि सक्सेसिव तो हम यहां लगा रहे थे ना, जब वैल्यू ऐसी थी पांच तेरह बीस बारह दस पांच बीस दस पांच सात दो पांच, है ना। लेकिन अब आपने जो वैल्यू दे दी यहां पर वो क्या दे दी है, चौदह दो बाई सात। यानी वैल्यूज अगर मिक्स्ड फ्रैक्शन में आ जाए तो क्या करेंगे भैया? क्या बोला मैंने? अगर वैल्यूज मिक्स्ड फ्रैक्शन में आ जाए तो क्या करेंगे?
तो उस केस में लगाएंगे हम रेशियो मेथड। उस केस में हम लगाएंगे क्या, ratio method. Ratio method, heading डालो रेशियो मेथड। और ये रेशियो मेथड क्या होता है, अब इसके बारे में हम लोग कुछ बातें जानेंगे। आज यही दो मेथड हम लोग सीखेंगे। रेशियो मेथड क्या होता है भाई, ये बात जानो। सबसे पहले अगर मैं आपसे कहूं कि मान लो लेंथ को और ब्रेथ को हम लोगों ने बढ़ा दिया, या किसी क्यूब के एज को बढ़ा दिया है सोलह दो बाई तीन परसेंट, तो फाइनल एरिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा? एज को अगर हमने बढ़ा दिया है सोलह दो बाई तीन परसेंट से, तो फाइनल, हाँ यूज होगा मिक्स फ्रैक्शन में, बहुत अच्छे, तो फाइनल एरिया में क्या फर्क आएगा ये हमसे पूछा जाए। तो सबसे पहले इसको कन्वर्ट करेंगे फ्रैक्शन में, तो ये हो जाएगा वन बाई सिक्स, और क्योंकि बढ़ाया गया है तो इसलिए ओरिजिनल कितनी थी वैल्यू, सिक्स थी, और बढ़ाई गई है तो फाइनल कितनी हो जाएगी, सेवन हो जाएगी, ठीक है। और एज को बढ़ाया गया है, और तो एज को भैया दो बार बढ़ाएंगे क्योंकि हमको यहां पर क्या चाहिए, एज का स्क्वायर सरफेस एरिया चाहिए ना, तो इसका मतलब छह सात को दो बार लिख लो। अब देखो छह इंटू छह कितना हो जाएगा छत्तीस, सात इंटू सात कितना हो जाएगा उनचास, छत्तीस और उनचास में कितने का अंतर आ रहा है तेरह का, तो नेट इफेक्ट कितने का आएगा, तो ये आएगा तेरह अपॉन छत्तीस इंटू परसेंट। चार से काटो पच्चीस बार में, चार से काटो नौ बार में, तेरह और पच्चीस, पच्चीस और तेरह, ढाई सौ और पचहत्तर, ढाई सौ और पचहत्तर, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस बाई नौ परसेंट इंक्रीज हो। यानी अगर किसी क्यूब का आपने जो सरफेस एरिया या सॉरी एज को अगर आपने sixteen two by three percent बढ़ाया है तो उसका एरिया कितने परसेंट बढ़ेगा, तो three twenty five by nine percent बढ़ेगा, ठीक है। इसी में कुछ कुछ चेंजेस भी हम लोग करते हैं, जैसे मान लो एक रेक्टेंगल है और हमने ये बोला कि लेंथ को हमने बढ़ाया है sixteen two by three percent, ठीक है, और ब्रेथ को हमने घटाया है मान लो टेन परसेंट। तो मुझे ये बताओ कि एरिया में क्या चेंजेस आएंगे, निकाल पाओगे? तुम्हें ये पता है एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ होता है। तो पहले जरा लेंथ देखते हैं, लेंथ कितनी है भाई, वन बाई सिक्स है और बढ़ी है, यानी कि ओरिजिनल और फाइनल लो। ओरिजिनल कितनी थी छह, अब बढ़ी है, प्लस का साइन लगाओ यानी सिक्स प्लस वन सेवन हो जाएगी। ब्रेथ को जरा देखो टेन परसेंट, टेन परसेंट माने वन बाई टेन, वो भी घटा है तो पहले टेन था, अब कितना हो जाएगा नाइन हो जाएगा। ये लेंथ है, ये ब्रेथ है, मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे क्या आ जाएगा एरिया, मल्टीप्लाई करने पे तो छह इंटू दस, सात इंटू नौ, यानी कितने का अंतर आया, छह का अंतर आया, कितने पे आया साठ पे आया, मल्टीप्लाई किया हंड्रेड से, तो ये कितना आ गया टेन, टेन से घटा कितना आ गया टेन परसेंट, यानी ओवरऑल जो एरिया है वो टेन परसेंट बढ़ेगा।
कैसे पता बढ़ेगा? क्योंकि यहाँ प्लस का साइन है भाई, साठ में से चौवन गया तो प्लस का ही तो छह बचेगा। तो रेशियो मेथड इस तरीके से काम करता है। क्या ये चीज समझ में आई? ठीक है, रेशियो मेथड कब काम करेगा? जब हमारा क्या होने वाला होगा, जब हमें कहीं से भी मिक्स फ्रैक्शन दिया हो। देखो ऐसा जरूरी नहीं है, सक्सेसिव के साथ लिमिटेशन है। सक्सेसिव केवल केवल इंटीजर में लगता है, मतलब जो आपके नंबर्स में जो परसेंटेज आपको दी है। लेकिन अगर आपको मिक्स में दी है तो आप रेशियो भी लगा सकते हो और सक्सेसिव भी लगा सकते हो, मतलब जैसा लगाना चाहो, मतलब रेशियो दोनों में लग जाएगा। अगर आप इसको रेशियो से करना चाहो तो ये भी, इसमें भी रेशियो लग जाएगा। देखो एक चीज मैं यहाँ पे करके बता देता हूँ, अगर मैं इसको रेशियो मेथड से करूँ, आपने बोला टेन परसेंट बढ़ेगा, टेन परसेंट का मतलब कितना होता है वन बाई टेन, यानी कि पहले कितना था टेन, ओरिजिनल फाइनल कितना है तो फाइनल है भैया ग्यारह, ठीक है। और इसका स्क्वायर चाहिए तो दो बार लेंगे इसको हम, तो टेन और इलेवन मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे ए स्क्वायर आ जाएगा, टेन इंटू टेन हंड्रेड और ग्यारह इंटू ग्यारह एक सौ इक्कीस। कितने का अंतर आ रहा है? इक्कीस का अंतर आ रहा है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया इक्कीस कितने पे, हमेशा ओरिजिनल वाले पे, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड से हंड्रेड गया तो कितने परसेंट का इंक्रीमेंट आ रहा है, इक्कीस परसेंट का। तो रेशियो मेथड आप दोनों पे लगा सकते हो, लेकिन सक्सेसिव आप तभी लगा सकते हो जब वैल्यूज आपको ऐसे में दी हो, एक होल नंबर में दी हो। क्लियर हुई ये बात? मतलब कहने का यह है कि रेशियो मेथड आप दोनों में लगा सकते हो, चाहे वैल्यूज आपको फ्रैक्शन में दी हो, चाहे वैल्यूज आपको नॉर्मल इंटीजर में दी हो, लेकिन सक्सेसिव तब लगाएँगे जब वैल्यूज आपको एक परफेक्ट नंबर में दी होगी, फ्रैक्शन ना हो। चलो तो अब ये वाला क्वेश्चन करो जो ये वाला बताया मैंने, फोर्टीन टू बाई सेवन, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन करो फोर्टीन टू बाई सेवन, इसमें रेशियो मेथड लगाओ, रेशियो मेथड लगाने के बाद बताओ कि ये किस तरीके से इंक्रीज होगा। सर अभी क्लास के बाद करता हूँ आपको कॉल, ठीक है, एक अर्जेंट लग गई क्लास, पता नहीं था मेरे को, दो बजे करता हूँ मैं, हाँ नहीं एक पचास पे से दो के बीच में करूंगा आपको कॉल मैं। हम्म। चलो इसका आंसर निकालो भाई। यहां पर क्या कह रहा है, fourteen two by seven, fourteen two by seven क्या होता है, ये होता है वन बाई सेवन। अब देखो इंक्रीज हो रहा है ना, तो प्लस का साइन लगाओ, यानी ओरिजिनल लिखो यहाँ, फाइनल लिखो यहाँ। ओरिजिनल कितना था सेवन, अब बढ़ गया आठ हो गया, दो बार लिखेंगे, क्यों? क्योंकि ये ए है, ये ए है, हमें हमें इंपैक्ट किस पे चाहिए, ए स्क्वायर पे चाहिए ना। मल्टीप्लाई करो भैया फोर्टी नाइन, मल्टीप्लाई करो फिफ्टी सिक्स, कितने का अंतर आ रहा है, तो एक और छह सात का अंतर आ रहा है, सात का अंतर आ रहा है फोर्टी नाइन पे, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो ये कितना आ जाएगा, सात का अंतर आएगा, तो सौ बाई सात परसेंट, इसका मतलब चौदह दो बाई सात परसेंट बढ़ेगा, ठीक है, चौदह दो बाई सात परसेंट बढ़ेगा। क्लियर हो रहा है?
आयुष कमेंट करो, बताओ समझ में आ रहा है? ठीक है यार, देखो गलत कर दिया तब भी तुम लोग कह रहे हो हाँ समझ में आ रहा है। अबे छप्पन नहीं होगा, ये चौसठ होगा, आठ इंटू आठ चौसठ होता है ना, सिक्सटी फोर होता है। वही मैं सोचूं कि इतना बढ़ रहा है, फाइनली भी इतना बढ़ रहा है, तो फायदा क्या है बढ़ने का फिर। यहां पर देखो कितने का अंतर आ रहा है, चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह का अंतर आ रहा है यहाँ पर। एट इंटू एट सिक्सटी फोर होगा ना, तो पंद्रह अपॉन फोर्टी नाइन इंटू हंड्रेड ऐसे होगा, ठीक है। तो पंद्रह सौ अपॉन फोर्टी नाइन करो जरा, देखो कितना आएगा। और ये ऑप्शंस हटा लो क्योंकि फिर ऑप्शंस इससे मैच ही नहीं करेंगे फिर, ये तो मैं ऐसे ही बनाया गया था ना क्वेश्चन, ऑप्शंस इससे मैच ही नहीं करेंगे। पंद्रह सौ अपॉन फोर्टी नाइन कर लो, या तुम डायरेक्टली ऐसे ही बोल सकते हो पंद्रह सौ अपॉन फोर्टी नाइन परसेंट का इंक्रीमेंट आएगा, ठीक है। ये तो खैर मैंने समझाने के लिए दिया था, तो थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया है बट फिर भी आ रहा है। और अभी क्लास एंड होते ही स्टार्टिंग के सात आठ मिनट जो मिस, क्लास की टाइमिंग तुम्हारी बारह बजे रहेगी, बारह से बारह दस के बीच में मैं सेशन अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी फिलहाल यही रहेगी टाइमिंग। चलो भाई ये वाला क्वेश्चन करो। If the length of a rectangle increase by twelve percent, तो लेंथ को इंक्रीज कर रहे हैं बारह परसेंट से और ब्रेथ को डिक्रीज कर रहे हैं आठ परसेंट से, तो बताओ भैया एरिया पे क्या इफेक्ट होगा। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ होती है, ठीक है। अब मैं इसको अगर तुम बोलो तो सक्सेसिव से मैं करता हूं, तुम रेशियो से करना। सक्सेसिव देखो क्या है भाई, प्लस का बारह माइनस का आठ, फिर प्लस का बारह इंटू माइनस का आठ अपॉन, ठीक है। तो प्लस का बारह माइनस का आठ कितना हो जाएगा, प्लस का चार, और ये कितना हो जाएगा, प्लस का बारह माइनस का आठ, ये कितना हो जाएगा, माइनस का छियानबे अपॉन सौ। ये हो रहा है, बारह इंटू आठ कितना होता है, छियानबे, छियानबे अपॉन सौ। तो यहां पर हो जाएगा प्लस का four minus zero point nine six, तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट जीरो फोर परसेंट, और प्लस में वैल्यू आ रही है तो इंक्रीज होगी, तो three point zero four percent increase ये रहा। अब इसी को तुम लोग रेशियो मेथड से करके बताओ, देखो क्या आंसर आ रहा है, ठीक है। सक्सेसिव से तो कर दिया, अब रेशियो मेथड से करके बताओ क्या आंसर आ रहा है, और दोनों से करो। Three point zero four, very good.
रेशियो मेथड से। रेशियो आंसर वही सेम आएगा, कुछ अलग नहीं आएगा, बस तरीका अलग हो जाएगा थोड़ा सा। करके देखते हैं रेशियो मेथड से, देखो। अब हम लोग करेंगे रेशियो मेथड से। 12% में वैसे देखो रेशियो मेथड से करना सही रहेगा। 12% का मतलब होता है बारह अपॉन सौ, बारह अपॉन सौ का मतलब चार से काटो तीन बार में, चार से काटो पच्चीस बार में। तो ओरिजिनल और फाइनल ले लो। ओरिजिनल कितना था पच्चीस, बढ़ रहा है तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस। फिर ये आठ परसेंट ब्रेथ का है, आई आठ परसेंट आठ अपॉन सौ, यानी चार से काटो दो, चार से काटो पच्चीस, है ना। तो पच्चीस पहले था, अब घट गया तो कितना हो गया यहाँ पे तेईस हो गया। तो इसमें तो फंस जाएंगे यार करने में। ये हो जाएगा छह सौ पच्चीस और ये कितना हो जाएगा भाई अट्ठाईस इंटू तेईस करो जरा, अट्ठाईस और तेईस तो आठ इंटू तीन चौबीस, दो कैरी हो गया, छः और सोलह, तीन इंटू दो छः, आठ इंटू दो सोलह, सोलह छः बाईस, बाईस दो चौबीस, अगेन दो कैरी आ गया, दो इंटू दो चार, चार दो छः, छः सौ चौवालीस। तो यहाँ पर कितना आ गया सिक्स फोर्टी फोर। अब अगर हम यहाँ पे डिफरेंस देखें तो कितने का हो रहा है भाई पच्चीस, पच्चीस माइनस छः यानी कि उन्नीस, उन्नीस का अंतर आ रहा है कितने पर छह सौ पच्चीस पर, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। पच्चीस से काटो चार बार में, पच्चीस से काटो पच्चीस बार में, उन्नीस इंटू चार कितना होता है छिहत्तर, छिहत्तर अपॉन पच्चीस, तो कितना हो जाएगा पच्चीस इंटू थ्री पचहत्तर, पॉइंट लगाया तो जीरो यानी दस, फिर एक जीरो लिया तो सौ हो गया चार। तो ये देखो वैल्यू फिर भी वही आ गई। पर इस टाइप के क्वेश्चन है भैया, इसमें ज्यादा रिस्क था, मतलब रेशियो वाले में ज्यादा रिस्क था, सक्सेसिव से आराम से हो रहा था भाई। हाँ तो कहो कुछ, सक्सेसिव से इजीली हो रहा था, जबकि रेशियो वाले में क्या था थोड़ा सा रिस्क, मतलब ये देखो कैलकुलेशन ज्यादा है, रिस्क तो नहीं बोलेंगे, कैलकुलेशन जो है वो ज्यादा है, है ना। चलो अब यहां पर देखो क्या कह रहा है, कह रहा है length and breadth of a rectangle are increase by ten and twenty percent. जल्दी से आंसर दो, दस सेकंड में इसका आंसर निकालो जल्दी से, सक्सेसिव लगाओ दस और बीस, अभी बताया है मैंने, इसमें तो कुछ करना भी नहीं है। दस परसेंट और बीस परसेंट, रेशियो तभी लगाएंगे जब मिक्स फ्रैक्शन है, ऐसे समझ लो आयुष, ठीक है, तो तब मजबूरी है लगाना, लेकिन अभी सक्सेसिव ही लगाओ। दस और बीस का सक्सेसिव जो ट्रिक बताई तुरंत बताओ। देखो भाई दस और बीस की क्या ट्रिक बताई थी मैंने, सबसे पहले प्लस कर लो, दस प्लस बीस कितना हो जाएगा तीस, पॉइंट लगाओ, टेन इंटू ट्वेंटी टू हंड्रेड, सिर्फ दो वैल्यू तक का रखते हैं, बाकी इधर ले आते हैं, तो ये कितना हो जाएगा बत्तीस परसेंट, डी ऑप्शन, ठीक है। कह रहा base of a triangle is increase by forty percent, by what percentage correct to two decimal place should height be increase so that area increase by sixty percent. ये अच्छा क्वेश्चन है। अब यहां पर देखो, कह रहा हाइट को कितना बढ़ाएं ताकि एरिया इंक्रीज हो जाए। बेस ऑफ अ ट्रायंगल चालीस परसेंट को इंक्रीज कर दिया गया है, ठीक है, by what percentage correct to two decimal place should height be increase, height को कितना बढ़ाएं ताकि हम्म, इसमें एक काम भी हम लोग देखो, एक तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन क्रॉस मल्टीप्लाई अगर तुम्हें थोड़ा सा टफ लगे तो एक काम हम लोग यहाँ पे और कर सकते हैं। जैसे देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, पहली बात तो ये देखो एरिया क्या होता है भाई, half into base into height होता है, जिसमें हाफ हटा दो, हाफ से कोई मतलब नहीं, तो एरिया क्या होता है, बेस इंटू हाइट होता है। तो अब यहां पर क्या कह रहा है कि base of a triangle is increase by forty percent, तो बेस को अगर हम फोर्टी परसेंट इंक्रीज करेंगे तो इसका मतलब कितना हो जाएगा टू बाई फाइव, ठीक है। तो अगर मैं इसको रेशियो मेथड से करूं तो पहले पांच था और अब कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। ये बेस है, हाइट हमें पता नहीं, हाइट हमें यहां पर पता नहीं है, लेकिन हमें यह पता है कि एरिया को हमें, एरिया को हमें किससे इंक्रीज करना है, सिक्सटी परसेंट से। सिक्सटी परसेंट मतलब सिक्सटी बाई सौ, यानी कि तीन बाई पांच। तो एरिया को अगर पांच है तो हमें यहाँ पे कितना चाहिए, आठ चाहिए, है ना। अब इसमें हम एक काम यहाँ पे कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड लगा सकते हैं। इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये कितना आ जाएगा, सात इंटू पांच पैंतीस, और इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा, आठ इंटू पांच चालीस, यानी कि पैंतीस और चालीस, यानी कितने का इंक्रीमेंट हुआ, कितने का इंक्रीमेंट हुआ, तो पांच का इंक्रीमेंट हुआ। कितने पर हुआ, तो पैंतीस पर हुआ, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो इसका मतलब वन और ये सेवन, तो वन अपॉन सेवन कितना होता है, fourteen two by seven percent. तो fourteen two by seven percent यानी ये आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम क्रॉस मल्टीप्लाई लगा सकते हैं, ठीक है। एक तरीका और भी है, पर वो चीज मैं सोच रहा था अभी बताऊं, चलो अच्छा बता देता हूं। देखो इधर एक तरीका और है, इसी को सेकंड मेथड के थ्रू भी हम कर सकते हैं। हमने ये माना, लेकिन ये मेथड तभी लगाएंगे, देखना इधर ये क्रॉस मेथड है, ये तभी लगाएंगे जब इन दोनों का डिफरेंस में से कोई, मतलब इन दोनों के प्रोडक्ट में से कोई एक दे रखा होगा और फाइनल वैल्यू दे रखी होगी, ठीक है। तो ये तो क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड है, ये हर जगह लगेगा, पार्टनरशिप में भी यही यूज होगा, प्रॉफिट एंड लॉस में भी यही यूज होगा। अब यहाँ पे एक सेकेंडरी मेथड मैं तुम्हें बताता हूं, सेकेंड मेथड इसी टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए। देखो भाई, हमने मान लिया कि हर चीज पहले कितनी थी, सौ परसेंट, और याद रखना ये काम तभी करेंगे जैसे length into breadth is equal to area होता है, तो लेंथ इनटू ब्रेथ में मान लो कोई एक भी फैक्टर दे रखा, मान लो लेंथ या ब्रेथ दे रखी है और एरिया दे रखा है और कोई एक फैक्टर निकालना है तुम्हें, ये तभी करेंगे। तो देखो यहाँ पे कह रहा है कि बेस कितना बढ़ाया है, बेस कितना बढ़ाया है फोर्टी परसेंट, तो बेस कितना हो गया वन फोर्टी, और एरिया कह रहा है कितना बढ़ना चाहिए, एरिया कह रहा है कितना बढ़ना चाहिए, तो सिक्सटी परसेंट, यानी ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन सिक्सटी। तो जाहिर सी बात है इन दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, ट्वेंटी परसेंट का आ रहा है कि नहीं आ रहा, इन दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, ट्वेंटी परसेंट का। तो ट्वेंटी परसेंट ही हमको क्या नाम है, ये जो डिफरेंस आ रहा है ना भाई, देखो बेस कितना बढ़ाया वन फोर्टी परसेंट, एरिया कितना बढ़ा वन सिक्सटी परसेंट, यानी कि अगर एरिया इन दोनों का प्रोडक्ट होता है तो हमें बीस परसेंट इसमें और बढ़ाना होगा ताकि ये वन सिक्सटी बन जाए। तो बीस परसेंट और जिस पे बढ़ाना है तो किस पे बढ़ाना है, याद रखो एरिया कुछ नहीं बढ़ाना है, जो बढ़ाना है वो किस पे बढ़ाना है, बेस पर ही बढ़ाना है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर, तो ये वन बाई सेवन आ गया। वन बाई सेवन कितना होता है, फोर्टीन पॉइंट टू या fourteen point two by seven percent. तो ये आप तुम्हारा सेकंड मेथड है, ठीक है। बहुत शालीनता से अगर आप लोग ध्यान से इन चीजों को देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि हम लोग क्या बातें यहाँ पे कर रहे हैं। इसीलिए मैं आज ज्यादा क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, मैं सिर्फ यहाँ पे आज मेथड सिखाने आया था। ये शीट मैं आज आप लोगों को दूंगा, ये आप लोग खुद करोगे। अब इसमें कितने क्वेश्चन है यहां से देखते हैं, ऐसे देख लो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ क्वेश्चन है, जिसमें अभी एक हम लोग कर लेंगे और दस तुम्हें देंगे, सॉरी आठ आप लोगों को करना है। अब ये वाला क्वेश्चन पढ़ो, कह रहा base of a triangle is increase by इतना, height of a triangle is reduce by इतना, find the percentage change in area. ठीक है, अब बेस कह रहा है कितना बढ़ाया गया भैया, तो ये कितना होता है, ये होता है वन बाई थ्री, तो बेस कितना बढ़ाया गया वन बाई थ्री, और हाइट कितनी रिड्यूस करी गई, अब आपको पता होना चाहिए ये होता है वन बाई सिक्स, तो हाइट कितनी रिड्यूस करी गई है, तो हाइट रिड्यूस करी गई है वन बाई सिक्स, हाइट कितनी रिड्यूस करी गई वन बाई सिक्स। तो चलो बना देते हैं यहाँ पर ओरिजिनल फाइव, ये इंक्रीज हुआ है तो ये तीन था, ये चार हो गया, बेस हाइट रिड्यूस हुई छह थी पांच हो गई, मल्टीप्लाई करके एरिया आ जाएगा छह इंटू तीन अट्ठारह, पांच इंटू चार बीस, कितने का अंतर आया प्लस टू का अंतर आया, यानी कि प्लस टू अपॉन अट्ठारह मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, तो ये कितना आ गया, ये आ गया one by nine, one by nine कितना होता है इलेवन, वन बाई नाइन, ये हमारा आंसर है। रेशियो मेथड लगा करके आराम से हम लोगों ने इसको करा। तो क्या ये बात समझ में आ रही है? ठीक है, चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं जल्दी से। Length of a rectangle is increase by fifty percent, ठीक है भाई, लेंथ को इंक्रीज करा फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट माने वन बाई टू, यानी पहले टू थी अब थ्री हो गई। और एरिया इज इंक्रीज, देखो वही वाला क्वेश्चन आ गया, area, area is increase by twenty percent, twenty percent का मतलब होता है वन बाई फाइव इंक्रीज हो रहा है, यानी एरिया पहले पांच था अब कितना हो गया छह हो गया। तो हमें यहाँ पे ब्रेथ निकालनी होगी, हमें यहाँ पे क्या निकालनी होगी, ब्रेथ निकालनी होगी। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके निकाल लो, तीन इंटू पांच पंद्रह, छह इंटू दो बारह, यानी पहले पंद्रह थी अब बारह हो गई, तो कितने का अंतर आया, तो माइनस तीन का अंतर आया। कितने पे आया, पंद्रह पे आया, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो एक बाई पांच यानी माइनस का बीस परसेंट, यानी माइनस का बीस परसेंट मतलब बीस परसेंट डिक्रीज हुई है। अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम इसके ऊपर सेकंड मेथड खुद से लगाओगे और नहीं आएगी तो मुझसे पूछोगे कौन सा वाला सेकंड मेथड, ये वाला सेकंड मेथड, ये वाला। ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम इस पे ऊपर खुद लगाओगे, दोनों को हंड्रेड परसेंट मानोगे। यहाँ पे बोलोगे ए कितना इंक्रीज हुआ है तो तुम बोलोगे एक सौ पचास, कितने की कमी आई है, मतलब ये कितना इंक्रीज हुआ है तो तुम बोलोगे एक सौ बीस, तो इसका मतलब कितने की कमी आई है तीस की, कितने पर एक सौ पचास पे, मैं जल्दी से करके बता रहा हूं, तो कितना हो जाएगा एक बाई पांच यानी बीस परसेंट। ये आपके ऊपर है, जितना ज्यादा इसमें इन्वॉल्व हो गए, क्योंकि परसेंटेज अगर सीख लिया तो प्रॉफिट एंड लॉस समझ में आ जाएगा, पार्टनरशिप समझ में आ जाएगी, एजेस समझ में आ जाएगी और रेशियो समझ में आ जाएगा। ये आप मान करके चलो, ठीक है। तो अब मैं ये उम्मीद करता हूं कि यहां पे मैं लिखे देता हूं क्वेश्चन नंबर वन, ये टू, अब देखो ये सब कुछ है नहीं, अगर आप देखो कह रहा area of a triangle circle is increase by 69%, तो रेडियस कितने परसेंट से इंक्रीज होगी? अब आपको ये दिमाग लगाना है किस तरीके से होगा। कह रहा area of square is increase by इतना परसेंट, तो find the percentage increase in each side. ये आपको सोचना है बैठ करके कैसे होगा। ये क्वेश्चन नंबर तीन है, दिस इज फोर फाइव सिक्स सेवन, बस। तो ये वन टू सेवन आपको करने हैं। कल हम लोग यहीं से ही शुरुआत करेंगे, ठीक है। तो एज अ होमवर्क मान लो, एज अ प्रैक्टिस मान लो, एज अ डीपीपी मान लो, जो मानना है मान लो, ठीक है। सर मतलब ये एक बेस है अपने कुछ नेक्स्ट चैप्टर्स का। हाँ, इंटरेस्ट ले करके काम करो, ये चैप्टर नहीं टूल है, ठीक है। तो चलो भाई फिर इसी के साथ हम लोग इस क्लास को एंड अप करते हैं और नेक्स्ट में हम लोग इसी से शुरुआत करेंगे, लेकिन मैं पूरी उम्मीद करूंगा कि आप लोग ये खुद से भी एक बार सॉल्व करोगे। चलो till then bye, take care, कल फिर मिलते हैं बारह बजे।